Namaskar Doston, आप देख रहे हैं Jiya kitchen recipe YouTube channel. मैं घनश्याम जोशिया एक नई रेसिपी लेकर हाजिर हूँ। आज की हमारी रेसिपी है mix veg diwani handi recipe. दोस्तों ये रेसिपी जितनी अच्छी आपको दिख रही है उससे कहीं ज़्यादा स्वादिष्ट है। इसे बनाना बहुत ही आसान है। दोस्तों हमारे वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा और यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और ऑल को ज़रूर सेलेक्ट कर लीजिए ताकि जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करे उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए। तो चलिए दोस्तों हम शुरुआत करते हैं। दोस्तों हमने ये एक पैन ले लिया और इसमें हमने डाल दिया है एक चम्मच कुकिंग ऑयल और साथ में हमने इसमें डाल दी है एक गोभी के टुकड़े। दोस्तों लगभग वजन में सौ ग्राम है और सौ ग्राम ही हमने इसमें ये बीन्स को हमने काट कर इसमें छोटे छोटे टुकड़े करके इसमें डाल दिया है। और दोस्तों अब इसमें हम एक गाजर को भी हमने छोटे टुकड़ों में काट कर इसके अंदर मिक्स कर दिया है और एक आलू को भी हमने छोटे छोटे टुकड़ों में काट कर इसमें डाल दिया है और इसे हम दोस्तों भूनेंगे लगभग चार से पाँच मिनट। और साथ में हमने इसमें ये सौ ग्राम मटर के दाने भी हमने इसमें मिला दिए हैं और इन्हें अच्छे से हम भून लेंगे। दोस्तों आप इसमें एक चम्मच हल्दी भी डाल सकते हैं और साथ में थोड़ा सा नमक भी डाल दीजिए ताकि इनका कलर बहुत अच्छा हो जाएगा। ये देखिए दोस्तों लगभग पाँच मिनट हो चुका है और अब हम इन्हें किसी एक प्लेट में निकाल कर रख लेते हैं। और दोस्तों हमने ये प्याज, दो प्याज थे, इन्हें तल कर रख लिया था और साथ में ये काजू हमने इसमें डाल दिया, इसका पेस्ट बनाकर हम रख लेंगे। और दोस्तों कुछ काजू हम भून कर रख लेते हैं, दस से बारह काजू है, इसे हम फ्राई कर सब्जी में मिक्स कर देंगे। ये देखिए दोस्तों हमने सब्जी के ऊपर इसे डाल दिया है। और दोस्तों उसी पैन में हमने दो चम्मच कुकिंग ऑयल डाल दिया और साथ में काली मिर्च, तेज़पान, एक दालचीनी का टुकड़ा, एक चम्मच जीरा और आधी चम्मच राई हमने डाल दिया। दोस्तों ये सभी चटकने लगे हैं और अब हम इसमें दो चम्मच के करीब अदरक लहसुन का पेस्ट हमने इसमें डाल दिया है। और दोस्तों इसे हम अच्छे से भून लेंगे ताकि ये कच्चा न रहे। दोस्तों अदरक और लहसुन को अच्छे से भूनना चाहिए एकदम, नहीं तो इसका अलग स्वाद आता है, इसलिए इसे एकदम सुनहरा होने तक के भून लीजिए। और दोस्तों अब हम हमने इसमें लगभग ये पचास ग्राम के करीब ये टमाटो सॉस डाला है। दोस्तों आप इसके स्थान पर टमाटर का पेस्ट बनाकर भी डाल सकते हैं। दोस्तों हमने इसमें डेढ़ चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक चम्मच हल्दी पाउडर ये मिक्स कर दिया है। और साथ में दोस्तों इसमें हम डाल दिया है एक चम्मच गरम मसाला और अब हमने इसमें डाल दिया है धनिया पाउडर एक चम्मच के करीब। और दोस्तों इसे हम अच्छे से भून लेंगे। और साथ में अब हम इसमें डाल रहे हैं जो हमने भुने हुए प्याज और काजू का जो पेस्ट बनाया था उसको हम इस मसाले के साथ मिक्स कर देंगे। और दोस्तों इसे हम अच्छे से मीडियम फ्लेम पर पकाते रहेंगे जैसा कि आप देख रहे हैं। और दोस्तों हम इसमें थोड़ा सा पानी भी डाल देंगे। ये देखिए दोस्तों चार से पाँच मिनट पकाने के बाद अब हम इसमें डाल देंगे जो हमने मिक्स जो वेज है हमारी सब्जी है उन सभी को इसमें हम डाल देंगे। ये देखिए कितनी शानदार ये सब्जी हमारी तैयार हो रही है। और दोस्तों ये देखिए, और अब हम इसे थोड़ी देर मीडियम फ्लेम पर पकाते रहेंगे। इसलिए दोस्तों अभी इसमें हम थोड़ा पानी डाल देते हैं, लगभग आधा कप पानी, और इसे अच्छे से मिक्स कर दीजिए। और मीडियम फ्लेम पर आप इसे पकाते रहें जब तक इसका पानी ये कम नहीं हो जाए। इस तरीके से आप इसे पकाते रहिएगा और कंटिन्यू आप चलाते रहें। दोस्तों यदि आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों अब हम इसमें डाल देते हैं कसूरी मेथी। ये आधे चम्मच के करीब है भुनी हुई कसूरी मेथी हमने इसमें डाल दी है। और साथ में इसमें हम डालेंगे क्रीम। आप दोस्तों चाहे तो फ्रेश क्रीम भी डाल सकते हैं, मेरे पास तो ये क्रीम घर का ही रखा हुआ था। दोस्तों मैंने इसमें एक चम्मच दूध मिला लिया और इसे अच्छे से फेंट कर इसमें डाल दिया है। ये देखिए दोस्तों, और बहुत ही शानदार इसका कलर भी दिख रहा है, एकदम शाइनिंग भी आ रही है। और आप इसे यूँ ही इसी तरीके से चलाते रहें, अच्छे से क्रीम को पूरी सब्जी में मिक्स कर दीजिए। तो दोस्तों मैं आपसे कह रहा था कि यदि आप चाहें तो हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। मेरी आईडी है जी चौरसिया एक दो तीन। और दोस्तों इसमें हमने ये लगभग सौ ग्राम पनीर के क्यूब्स भी हमने डाल दिए हैं। इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए। ये देखिए दोस्तों, ये शानदार mix veg diwani handi तैयार हो रही है। और दोस्तों हमने नमक पहले भी डाल दिया था और थोड़ा सा नमक मुझे कम लग रहा था तो मैंने थोड़ा नमक और डाल दिया। आप चाहें तो एक ही बार नमक डालें या तो पहले डाल दिया बाद में डाल दें। और दोस्तों आप अब इसे हम ढक देते हैं तीन से चार मिनट के लिए। और अब थोड़ी देर बाद जब देखेंगे तो हमारी सब्ज़ी एकदम शानदार तैयार हो चुकी है। और अब हम इसमें डाल देते हैं हरी धनिया पत्ती, और हरी धनिया पत्ती को हम इसमें कर देंगे मिक्स इस तरीके से।
ये दोस्तों हमने हरी धनिया पत्ती को इसमें मिक्स कर दिया और ये शानदार दीवानी mix veg handi बनकर तैयार हो चुकी है। और दोस्तों हमने इसे ढक दिया है और गैस को कर देंगे बंद। और पाँच मिनट के बाद दोस्तों हमारी ये सब्ज़ी थोड़ी ठंडी हो गई है। अब देखिए कितनी शानदार ये दिख रही है और एकदम लजीज दिख रही है। कितनी शानदार सब्ज़ी बनकर तैयार हो गई। दोस्तों यदि आपको ये हमारा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा ताकि हमारा हौसला बढ़ता रहे और हम इसी तरह के वीडियो आपके लिए लाते रहें। दोस्तों हमारे वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।